गुड मॉर्निंग बच्चों, सुप्रभात बच्चों। हम आपको कक्षा आठ की संस्कृत वो ग्रामर पढ़ाएंगे, SANSKRIT GRAMMAR। इसमें आपके शब्द रूपाणी दिए हैं। तो शब्द कई प्रकार के होते हैं। इसमें तीनों वचन आ जाते हैं, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन, सात विभक्तियाँ आती हैं। और शब्द जो होते हैं अलग-अलग होते हैं तीनों लिंग में, एक वचन सॉरी स्त्रीलिंग, पुरुषलिंग, नपुंसकलिंग। और अलग-अलग शब्द होते हैं, आक्रांता, ईक्रांता, ऋषिकांता, उक्रांता। तो ऐसे ही आपको दिया है इसमें ऋषिकांता शब्द। ऋषिकांता शब्द कौन कहलाते हैं? ऐसे शब्द जिनमें, जिस शब्दों में रे लगी हो, रा की रे, नीचे रे लगी हो या फिर कोई ऊपर रे लगी हो, जैसे कि कार्य, कार्य में ऊपर की रे लगी है। तो तीनों ऋषिकांता में भी तीनों लिंग होते हैं, स्त्रीलिंग, पुरुषलिंग और नपुंसकलिंग। और तीनों वचन होते हैं, सात ब-, सात विभक्तियाँ होती हैं। तो इसी तरह आपको दिया हुआ है पितृ शब्द, जिसे हिंदी में पिता बोलते हैं। तो ये पितृ, पितृ में रे लगी हुई है राखी, तो ये ऋषिकांता शब्द कहलाएगा। इसमें तीनों वचन और सात विभक्ति होती हैं। तो इसमें एक वचन हो जाएगा, प्रथम विभक्ति एक वचन पिता, पितरो, पितरा। द्विवचन विभक्ति, द्वितीय विभक्ति एक वचन पितरम, पितरो, पितरन। तृतीय विभक्ति में पित्रा, पितृभ्यः, पृथिवी। चतुर्थी विभक्ति में पितृ, पित्रे, पित्राभ्याम, पितृभ्यः। षष् पंचमी विभक्ति में पितु, पिताभ्याम, पितृभ्यः। षष्ठी विभक्ति में पितु, पित्रो, पितॄणाम। सप्तमी विभक्ति पितृ, पित्रो, पितृषु। अब संबोधन इसको बोलते हैं हम, सम्मान करते हैं, इस पर संबोधक चिन्ह लगता है पीछे, हे पिता, हे पितरो, पितराओ, हे पितरः। इसी तरह आपको मात्र दिया है, ये स्त्रीलिंग में आएगा मात्र, माता शब्द है जो स्त्रीलिंग में आएगा। ऋषिकांता प्रथम एक वचन, द्विवचन और बहुवचन इसमें भी होते हैं। माता, मात्रो, मात्रा, द्वितीय विभक्ति मात्रम, मात्रो, मात्र, तृतीय विभक्ति मात्रा, मात्राभ्याम, मात्राभि, चतुर्थी विभक्ति मात्रे, माताभ्याम, मात्राभ्या, पंचमी विभक्ति मातु, मात्राभ्याम, मात्राभ्या, षष्ठी विभक्ति मातु, मात्रो, मात्राणाम, सप्तमी विभक्ति मातृ, मात्रो, मातृषु। संबोधन, इसमें सभी शब्दों में क्या लगता है पीछे संबोधन लगता है, इसमें हम संबोधन चिन्ह लगाते हैं। और जो विभक्ति आपकी फर्स्ट रहती है, प्रथम विभक्ति एक वचन, द्विवचन और बहुवचन, वही लास्ट में रहती है। सिर्फ इसमें क्या लग जाता है, संबोधन लग जाता है, जिसको हम सम्मान बोलते हैं।
हे माता, हे मातृ, हे मात्रा। अब आपको लकार पढ़ना है। तो लकार में अलग अलग धातु होती हैं, जैसे कि लब धातु, लब मीन्स होता है पाना, कोई शब्द लेना, सेव धातु सेवा करना, क्रा धातु करना, पठ धातु पढ़ना। इसी तरह आपके लकार पाँच तीन प्रकार के होते हैं, पांच प्रकार के होते हैं। आपको हमने अभी तीन ही प्रकार बताए हुए हैं, इसमें तीन मुख्य रहते हैं जो ज़्यादा पूछे जाते हैं। लट लकार जिसे हम वर्तमान काल कहते हैं, इसमें तीन पुरुष होते हैं, तीन वचन होते हैं। शब्द रूपाणी में सात विभक्ति होती हैं और तीन वचन होते हैं, ये लेकिन इसमें तीन पुरुष तीन वचन होते हैं। तो प्रथम पुरुष में लाभते, लभेते, लभन्ते, मध्यम पुरुष लाभिसे, लभेथे, लभध्वे, उत्तम पुरुष में लभे, लभामहे, लभामहे। फिर लट लकार भूतकाल बोलते हैं जिसको हम, प्रथम, मध्यम और उत्तम होता है। आलभता, आलभेताम, आलभंता, अलभाषा, अलभेषाम, अलब्धम, अलेभे, अलभावहि, अलभामहि। भविष्यकाल जिसको हम लट लकार बोलते हैं, प्रथम, मध्यम और उत्तम। प्रथम में लपश्यते, लपश्यते, लपस्यन्ते, लपस्यसे, लपस्यथे, लपस्यध्वहे, लपस्यै, लप्यवहे और लप्यस्महे। एट्थ क्लास के बच्चे हैं आप। आपने सेवेंथ सेवेंथ क्लास में हमने आप सभी को ये लकार पढ़ाए हुए थे अच्छे तरीके से, तो आशा है कि आपको जल्दी समझ में आ जाएगा क्योंकि हमने पहले ही पढ़ चुके हैं हम। अब है हमारी संधि। तो संधि की परिभाषा भी लिखवाई है हमने आपको और एक बार फिर से आपको बताते हैं। संधि अर्थात मेल नाम, वर्णयो वर्णनाम व मेल नाम संधि, द्वय वर्णो बहुनाम, वर्णानाम व संयोगेन या रूपांतरा जायते सा संधि। तो दो शब्दों के मेल को संधि कहते हैं। इनका रूप परिवर्तन हो जाता है, उसे हम संधि कहते हैं। ये तीन प्रकार की होती है, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। आपको संधि की परिभाषा और ये तीनों प्रकार लिखना है। परिभाषा को लिखेंगे हम संधि अर्थात मेल नाम, वर्ण्यो वर्णनाम व मेल नाम संधि, यहाँ तक। फिर इसके बाद आपको स्वर संधि है, तो स्वर संधि में बहुत से उदाहरण दिए हैं आपको।
विद्यालय, साधुक्ति, गजेंद्र, महर्षि, एकम, जलधो, उपाधि, पित्राज्ञा, मधुरी, चयनम, भवनम, गायिका। तो ये आपकी संधि विच्छेद हो जाएँगे। इसमें क्या होता है संधि में कि छोटा दो जो शब्द रहते हैं उसमें बीच में जहाँ आ की मात्रा का उच्चारण होता है लेकिन इसमें आ लग जाता है। कोई सी भी मात्रा हो, छोटी बड़ी, छोटा ऊ बड़ा ऊ, तो इसमें उच्चारण होता है जब हम, लेकिन हम विच्छेद करते हैं तो वहाँ पे लिखा जाता है साथ में। जैसे कि विद्यालय, तो विद्यालय आ का उच्चारण हो रहा है लेकिन हम विच्छेद करेंगे तो आ बनाएंगे, तो विद्या प्लस आलय बना हुआ है। इसी तरह एक उदाहरण और देखते हैं आपका, जैसे ये लिखा है मुनींद्र, मुनींद्र, मुनि ई का उच्चारण हो रहा है लेकिन इसमें लिखा नहीं है। क्यों नहीं लिखा? क्योंकि नाम है बड़ी की मात्रा लगी है। तो मुनींद्र, तो मुनि प्लस इंद्र, ई का उच्चारण आ जाएगा, लिखा जाएगा। अब है आपकी समास। शमशानम समास अर्थात संक्षेपीकरणम एव समाभवति द्वे पदो अथवा बहूनां पदां मेलनं समास, समास मध्य विभक्ति लोप भवति। इसका अर्थ होता है जैसे संधि में दो या दो से शब्द शब्द को मिलाकर संधि बनती है, इसमें क्या होता है संक्षिप्तीकरण किया जाता है। जब कोई बड़ा शब्द रहता है तो उसमें उसमें अलग से शब्द नहीं मिलाया जाता, उसी को क्या करते हैं संक्षिप्त छोटा छोटा कर देते, जो शब्द बड़े रहते हैं उनको संक्षिप्त कर देते हैं और उसमें बीच में जो विभक्ति रहती है उसका लोप होता है। लोप मतलब कि छिपी रहती हैं। उसमें संधि में क्या होता है प्लस लगता है, लेकिन समास में प्लस नहीं लगता है। जैसे कि इसमें एक उदाहरण दिया हुआ है राजपुरुष, तो ये क्या जाएगा राज्ञा पुरुषा, राज्ञा पुरुष आ जाएगा। अब इसके बाद है आपको समास के प्रकार। तो समास छह प्रकार की होती है। द्वंद्व तत्पुरुष समास, द्विगु समास, कर्मधारय समास, द्वंद्व समास, बहुव्रीहि समास, अव्ययीभाव समास। ये समास के छह प्रकार हैं। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं तत्पुरुष समास।
चलिए हम पढ़ते हैं तत्पुरुष समास सबसे पहले। तो इसमें क्या होता है? प्राण एवं उत्तर पदा पदार्थ प्रधान तत्पुरुष समास। इसमें जो उत्तर पद रहता है, उत्तर मतलब कि जो पहले का पहले का पद और बाद का पद, दोनों ही इसमें क्या रहते हैं? प्रधान मतलब कि मुख्य रहते हैं। जैसे कि आपकी बुक में दिया था ऊपर उदाहरण उदाहरण राज्यम, राजपुरुष, सॉरी राजपुरुष दिया था। तो राजपुरुष इसमें क्या है आपका? प्रथम राज, राज क्या है आपका? प्रधान शब्द है, प्रधान मतलब कि मुख्य शब्द होता है। तत्पुरुष समास में पहला जो शब्द रहता है वो प्रधान रहता है। और इसमें तत्पुरुष समास में भी अलग-अलग प्रकार होते हैं। तत्पुरुष समास में प्रथम, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थी ऐसे सप्तम तत्पुरुष समास तक होता है। लेकिन आपको क्या पूछा जाता है? सिर्फ तत्पुरुष समास ही पूछा जाता है। इसके बाद आपका दूसरा क्या है? द्विगु समास। तो द्विगु समास में संख्या शब्द होती है, संख्या, संख्या पूर्व के द्विगु। जो संख्या शब्द रहती है आपकी, ऐसे शब्द जिनमें संख्याओं का उच्चारण होता है उसे हम द्विगु समास बोलते हैं। ऐसे शब्द जिनमें संख्याओं का उच्चारण होता है उसे द्विगु समास बोलते हैं। जैसे कि इसमें दिया हुआ है त्रिभुवम, तो त्रिभुवम तीन का उच्चारण हो रहा है ना, इसमें संख्या तीन है, तीन का उच्चारण हो रहा है, तो इसे हम क्या कहेंगे? द्विगु समास कहेंगे। इसमें बहुत सारे उदाहरण दिए हैं आपके, इसकी हम परिभाषा पढ़ लेते हैं। पहले तो शॉर्ट शब्दों में आपको बता दिया कि जहाँ पर संख्या शब्द प्रधान होते हैं उसको हम द्विगु समास कहते हैं। लेकिन इसकी परिभाषा क्या है? यत्र प्रथम पद संख्या वाची भवति तथा च उत्तर पदस्य विशेषतां ज्ञाति ज्ञापयति सा द्विगु समास भवति। इसमें जो प्रथम पद रहता है मतलब कि आगे का जो पद रहता है वो कैसा रहता है? संख्यावाचक रहता है। आगे का शब्द है जो वो संख्यावाचक होता है, लेकिन जो पीछे का शब्द है वो उसकी विशेषता बताता है। आगे का शब्द संख्यावाचक और पीछे की शब्द उसकी विशेषता बताता है, उसे हम द्विगु समास कहते हैं। जैसे कि त्रिभुवम, तो तीन क्या हो गई? संख्या हो गई, और भवन ये उसकी विशेषता है। क्या है? तीन भुवन, तीन मकान है, भवन मतलब कि मकान, तो त्रिभुवन तीन मकान, ये है आपकी द्विगु समास। चतुर्युगम, पंचवटी, पंचपत्रम, सप्तऋषाय, अष्टाध्याय, ये आपके इसके उदाहरण हैं। पंचवटी जैसे कि पांच घर हैं, पश्चपत्रम पांच पत्र लिखे हैं, सप्त ऋषि सात ऋषि हैं, अष्ट अध्याय आठ अध्याय हैं। तो ये आपका उदाहरण दिया। और इसमें सब में क्या लगता है? पीछे समाहार लगता है। समाहार मतलब होता है समाये हुए, इन सब में समाये हुए। तीन तीन त्रिभुवन, भवन की संख्या तीन की संख्या कहाँ समाई हुई है? घर में, तीन भुवन, तीन घरों में। अब इसके बाद आपकी कर्मधारय समास है, तो सा चासो कर्मधारय, इसकी परिभाषा पढ़ते हैं हम। यत्र प्रथम पदम विशेषणम उपमानं वा तथा द्वितीय पदम विशेष्यम उपमेय भवति तत्र कर्मधारय समास। इसमें प्रथम पद जो रहता है वो विशेषण रहता है और दूसरा जो पद रहता है वो उसकी उपमा बताता है, विशेष रहता है, ये उसकी उपमा बताता है। उपमा मतलब कि उसे उसकी विशेषता बताता है। विशेषण शब्द दूसरे शब्द की विशेषता बताता है। जैसे कि नीलोत्पलम, तो ये दिया हुआ है नीलम उत्पलम। घन श्याम, घन एवं श्यामा, महापुरुष, महान चासो पुरुष। तो ये विशेषण कौन है इसमें? महान, लेकिन विशेषता क्या है? ये पुरुष है। तो इसमें प्रथम पद में विशेषण बताते हैं और दूसरा शब्द इसकी विशेषता बताता है। जैसे कि कृष्ण सर्प, तो कृष्णा चा सर्पो असो सर्प। अब है आपका द्वंद्व समास। तो द्वंद्व समास में पढ़ेंगे हम, यत्र समेषां पदानां प्राधान्य भवति तत्र द्वंद्व समासः, चतुर्द्वंद्व अर्थात चा इत्यार्थव द्वंद्व समास। अब इसमें क्या लगता है? शब्द में बीच में चा लगता है। चा मतलब क्या होता है? और। तो द्वंद्व समास में संबंध बताते हैं, दो शब्दों के बीच में संबंध बताते हैं कि ये कौन है। चा मतलब होता है और। तो इसमें उदाहरण दिए हुए हैं, राम लक्ष्मण, तो राम और लक्ष्मण बीच में चा लग गया ना, रामस्य चा लक्ष्मणश्च, राम और लक्ष्मण। पितरो माता चा पिता चा, चा मतलब कि और, संबंध बता माता और पिता। तो द्वंद्व समास में क्या बताते हैं? चा बताते हैं। और इसमें दोनों ही पद कैसे रहते हैं? प्रधान रहते हैं। दोनों ही पद प्रधान मतलब कि मुख्य रहते हैं, आगे का भी और पीछे का भी। इसी तरह इसमें दिया है हरिहरो हर्ष, हरि और हर्ष, हेमंत शिशिर बसंता, तो इसमें हेमंतश्च शिशिरश्च बसंतश्च, इसमें तीन तीन लोगों की विशेषता, हेमंत अलग है, शिशिर अलग है और बसंत अलग है।
और इसमें चारों की विशेषता बताई हुई है, चारों को एक साथ बताया गया है संबंध। राम, लक्ष्मण, भरत, शत्रुघ्न। तो राम है, राम और लक्ष्मण और भरत और शत्रुघ्न, ये और मतलब कि चार, रामश्च लक्ष्मणश्च भारत भरतश्च शत्रुघ्नश्च, ये चार मतलब कि उदाहरण। इसमें आपको कैसे समझना है कि ये द्वंद्व समास है, संबंध बताते हैं, दोनों पद प्रधान होते हैं और इसमें बीच में संबंध बताते हैं। अब आपका है बहुव्रीहि समास। तो प्राणाय अन्य पदार्थ अन्य पदार्थ प्रधानो बहुव्रीहि, इसकी समास पढ़ते हैं हम। परिभाषा, यत्र समासिक पदेभ्यः अन्यबोध भवति सा बहुव्रीहि, बहुव्रीहि समासस्य अन्ते यस्य सा अथवा एन इति शब्द भवति। अब बहुव्रीहि शब्द के अंत में क्या होता है, यश लगता है, यश सा। और इसमें क्या होता है, दोनों ही दो शब्दों से किसी तीसरे की विशेषता बताई जाती है। बहुव्रीहि समास में अन्य पद प्रधान रहता है, इसमें दोनों पद प्रधान नहीं रहते, इसमें अन्य पद प्रधान रहता है। दो एक इसमें संकेत मात्र बताया जाता है, कहा जाए तो आपको संकेत बताया जाता है, आपको वो संकेत समझकर बताना है कि ये कौन है। तो इसमें दोनों पद तो रहते हैं, लेकिन ये किसी तीसरे की विशेषता बताता है। कौन, बहुव्रीहि समास। जैसे कि इसमें उदाहरण दिया है, पीताम्बरा, पीताम्बरम अम्रा यश सा, लास्ट में क्या लगता है, यश सा, सा मतलब कि वह। तो पीता पीला अंबर है जिनका, वह कौन है, विष्णु भगवान है। सा मतलब होता है वह। तो पीता अम्बरम यश सा, जिनका पीला अंबर है, पीले वस्त्र हैं, वह कौन है, विष्णु भगवान है। तो इसमें दोनों शब्द प्रधान है, लेकिन कोई तीसरे की विशेषता बताई गई है। पीला रंग हो गया, अंबर उनके वस्त्र हो गए। अब पीले वस्त्र कौन पहनता है, विष्णु भगवान। तो तीसरे कौन हो गए, विष्णु भगवान। दोनों पद प्रधान होते हैं, लेकिन किसी तीसरे की विशेषता इसमें बताते हैं, किसमें, बहुव्रीहि समास में। चंद्रशेखरा, तो चंद्रशेखरे यश सा, जिनके शिखर पर, शिखर मतलब कि सिर, उपमा दी गई है सिर से। चंद्र मतलब कि चंद्रमा जिनके सिर पर है वो कौन है, शिव। दशानन, दस अनानी यश सा, अनानी मतलब कि भुजाएँ, सॉरी सिर, जिनके दस सिर हैं वो कौन है, रावण है। अब है आपका अगला सागर मेखला, सागरा मेखला यश सा, इसका क्या हो जाएगा, भारत माता, जो सागर के बीच में समाई हुई है हमारा भारत माता, सागरों से घिरा हुआ बना है जो एक शिखर, वो कौन है, भारत देश है। इसको हम क्या कहते हैं, भारत माता कहते हैं हमारे देश को।
अब है हमारा अव्ययीभाव समास। तो इसमें प्राणयो पूर्व पद प्रधानो अव्ययीभाव, इसकी परिभाषा पढ़ते हैं हम। यत्र प्रथम पदम प्रधानं भवति तथा च प्रथम पदम अव्ययं भवति, द्वितीय पदम संख्यावाचकं भवति, सा अव्ययीभाव समास। इसमें प्रथम पद अव्यय रहता है, द्वितीय पद कैसा रहता है, संज्ञावाचक रहता है। प्रथम पद अव्यय रहता है, दूसरा पद संज्ञावाचक रहता है। जैसे कि इसमें दिया हुआ है यथाशक्ति, शक्तिम अति अनतिक्रयम, उपगंगम गंगाया समीपम, अनुविष्णु विष्णु पश्चात, अधिहरि हरो, अनुकृष्णम कृष्ण पश्चात, प्रतिदिनम दिन दिनम दिनम। तो इसमें क्या होता है, प्रथम पद जो रहता है वो अव्यय रहता है, दूसरा पद संज्ञावाचक रहता है। जैसे कि यथा, यथा अव्यय एक शब्द है, शक्ति उसकी क्या है, संज्ञा है। जैसे उप गंगम, गंगा एक नदी का नाम है, ये संज्ञावाचक है, और उप ये क्या है, अव्यय है। धन्यवाद।